नवस्कार कैसे हैं आप लोग मैं पंडित नरेंदरुपाध्या लाइव हिंदुस्तान के जोतिशे कारिकरम में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं सबसे पहले अनलोग 7 नॉबर 2023 की ग्रह स्थिति देखते हैं गुरु मेश राशी में चंद्रमा सिंग राशी में शुक्र और केतु कन्या राशी में सूर्य और मंगल तुला राशी में बुद्ध ब्रश्यक राशी में शनी कुंभ राशी में और राहु मीन राशी में चलना है गुरु वक्री है, शुक्र नीच के है, सुर्य नीच के है, और बुद्ध शत्रु शत्री बैठे हैं. राशी फल देखते हुआ। मेश राशी। प्रेम में तूतू में का संकेत है। बच्चू के सेहत को लेकर के मन परिशान रहेगा। विद्यार्थियों के लिए इच्छा समय रहेगा। स्वास्थ पहले से बहतर। बेवसाय पहले से बहतर। सुरी को जल देते हैं। विश्यव राशी, घर में उपयोग की बस्तू में बढ़ोत्री होगी, लगजरी आइटम की खरदारी संभव है, भूम्भौन वहान की खरदारी संभव है, लेकिन ग्रिह कला भी संभव है, बाकि स्वास्त, प्रेम, ब्यापार अच्छा देखिना है, हरी बस्तू पास रखे मित्रों राशी, ब्यापारी के स्थिते सुद्रण होगी, अपनों का साथ होगा, नए रोजगार की सुर्यवात हो सकती है, स्वास्त अच्छा, प्रेम संतान अच्छा, ब्यापार भी अच्छा है, काली जी को प्रणाम करते हैं, करक राशी, धनका आवक बढ़ेगा, सुजय का संचार होगा, स्वास्त थोड़ा बेहतर होगा, प्रेम संतान मध्यम रहेगा, ब्यापार अच्छा चलेगा, पीली बस तुपास रखे, करने राशी, चिंताकारी स्ष्टिक असिजन हो रहा है, मन परिशान रहेगा, चिंतित रहेगा, भैभीत रहेगा, बाकी प स्वास प्रेम ब्यापार अच्छा दिख रहा है, शनीद्यों को प्रणाम करते रहे, ब्रेश्चक राशी, सरकारी तंतर से लाव होगा, कोट का चेरी में विजे मिलेगा, स्वास्त, नरम गरम, प्रेम संतान अच्छा रहेगा, ब्यापार बहुत अच्छा रहेगा, हरी ब स्वास्त मध्यम रहेगा चोट्षय पेट लग सकता है प्रेम संतान अच्छा है ब्यापार भी अच्छा रहेगा ताम्र की निर्मित बस तू कोई भी दान कर सकते हैं स्वास्त मध्यम रहेगा प्रेम संतान मध्यम व्यापार अच्छा सुरे को जलने शुप होगा नौस्कार